जी फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं YouTube channel voice of Kayani और मैं सफदर खान kayani। अच्छा फ्रेंड्स, आज हम HPLC ऑपरेशन में जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं दो चार पाँच उसको डिस्कस करेंगे और ये देखेंगे कि HPLC जो software ऑपरेशन है और उसमें स्पेशली जो sequence की कमांड आप देखते हैं, sequence क्या है इटसेल्फ और उसमें जो उसकी कमांड देने का क्राइटेरिया है उसको डिस्कस करेंगे, उसमें बेस्ट प्रैक्टिस डिस्कस करेंगे और दूसरा इसमें जो लोग फेलियर कर जाते हैं जो ऑडिट पॉइंट ऑफ व्यू से सही नहीं होता उसको भी डिस्कस करेंगे। दूसरा जो आप रेप्लिकेट लगाते हैं स्टैंडर्ड्स के सैंपल्स के HPLC पे, उनमें टाइम सेट का क्राइटेरिया क्या है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, ये ये तीन चार पॉइंट है HPLC ऑपरेशन में, इसको आज डिस्कस करेंगे। ये बड़े इंपॉर्टेंट है, वीडियो का एंड तक देखिएगा ताकि आपको क्लियर हो जाए कि जब भी HPLC आप ऑपरेट करते हैं तो ऑडिट में ये चीज़ें आपसे पूछी जा सकती है और ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये वो है जो आपको ऑपरेशन के दौरान पता होना चाहिए कि HPLC को ऑपरेट बेस्ट वे में किस तरह करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो बात करते हैं HPLC की। आपको पता है HPLC दो तरह के होते हैं, आ, आप, आपके पास एक ऑटो सैम्पलर भी होता है और एक मैनुअल भी होता है। मैनुअल में होता है कि आप sequence बना के इंजेक्शन खुद से लगा रहे होते हैं। ऑटो सैम्पलर में होता है कि आप sequence बनाते हैं और उसको कमांड देते हैं, वो ऑटोमेटिकली इंजेक्शन इंजेक्शन सैंपल से पिक कर रहा होता है, स्टैंडर्ड से पिक करता है, ऑटो इंजेक्ट करता है, इसीलिए उसको हम ऑटो सैम्पलर कहते हैं। तो sequence दोनों में बनती है। sequence क्या होती है, sequence को बता दूं कि HPLC के अंदर जो software होता है जिसमें आपका एक सेट मेथड बना हुआ होता है कि हर प्रोडक्ट का एक मेथड है जिसमें उसके क्राइटेरिया, उसके पैरामीटर सेट होते हैं, मेथड टेस्टिंग के पैरामीटर। दूसरा, उस मेथड के अगेंस्ट जब किसी भी आप सैंपल को एनालाइज करते हैं तो एक सीक्वेंशियल कमांड देते हैं कि आपका सैंपल किस पोजीशन पे है, आपका ब्लैंक किस पोजीशन पर रखा हुआ है, आपने स्टैंडर्ड किस पोजीशन की वाइल पर रखी हुई है। इस तरतीब को देना, इस sequence को बनाना, सीक्वेंशियल वाइज जो सिस्टम अडॉप्ट करता है ऑटोमेटिकली, इसको हम HPLC software में sequence कहते हैं, software की ज़बान में sequence कहते हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको बनाने का आपको तरीका आना चाहिए। डेफिनेटली जो भी ऑपरेटर होता है वो जानता है कि sequence किस तरह बनाई जाती है। लेकिन इसके ऑपरेशन में आपको पता होना चाहिए कि क्या बेस्ट प्रैक्टिसेस और क्या बेस्ट नहीं है, ये दोनों चीज़ आपको पता होना चाहिए। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जब भी आप sequence चलाएं, मैं ऑटो सैम्पलर की बात करता हूँ क्योंकि वो ऑटोमेटिक लेता है। इसमें बेस्ट प्रैक्टिस ये आपको पता है कि स्टैंडर्ड के पांच रेप्लिकेट लगते हैं और सैंपल के आप दो रेप्लिकेट लगाते हैं। तो sequence कमांड देने के लिए अगर आपने स्टैंडर्ड प्रिपेयर कर लिया है और आपने सैंपल भी प्रिपेयर कर लिया, अब आप जा रहे हैं HPLC पे ऑपरेट करने के लिए, sequence बना के उसको कमांड देने के लिए, तो फेलियर प्रैक्टिस क्या होती है नॉर्मली कि लोग स्टैंडर्ड ब्लैंक की वायल रखी, स्टैंडर्ड की वायल अपनी पोजीशन पर, सैंपल की वायल रख के कमांड देते कि ब्लैंक का एक इंजेक्शन है, स्टैंडर्ड के पांच रेप्लिकेट लेने, सैंपल के दो रेप्लिकेट लेने, और अगर पाँच से दस सैंपल आगे हैं तो वो भी उसको ऐड करके और सारा sequence सेट करके सिस्टम को कमांड दे देते, सिस्टम ऑटोमेटिक चलता रहता है। ये लोग ज़्यादातर प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन इस पर फेलियर ये है कि इस दौरान आपका सिस्टम रुकता नहीं है, ऑटोमेटिक चल जाता है। लेकिन गाइडलाइन और बेस्ट प्रैक्टिस यही है कि आप अपने सिस्टम को उस वक्त तक सैंपल प्रिपरेशन वाले स्टेट पे नहीं लेके जाते, उस वक्त तक आगे प्रोसीड नहीं करते जब तक कि आप सिस्टम अपने स्टैंडर्ड की रेप्लिकेट जो होते हैं पांच, उनकी आरएसडी कैलकुलेट ना कर ले।
तो इसमें फेलियर क्या होता है, अगर आपने एक साथ कमांड दे दी तो आपके ब्लैंक स्टैंडर्ड सैंपल चल गए। अब पांचवें स्टैंडर्ड के बाद आपका सिस्टम रुका नहीं है, उसने सैंपल ले लिया, ठीक है, लेकिन उसने सैंपल ले लिया, ऑडिट ट्रेल में आ चुका है और आप फिर उस मीन वाइल साइड पे हो गए, उसकी आरएसडी की सिस्टम की रिपोर्ट निकाल रहे हैं और पता चला कि आरएसडी फेल हो गई, दो परसेंट से ज़्यादा हो गई, जो कि नहीं होनी थी। तो अब जो आपका सैंपल चला गया आगे वो एक्सेप्टेड नहीं है, ये आपकी गलत प्रैक्टिस हो गई, तो वो ऑडिट ट्रेल में भी आ गया। अब आप क्या करेंगे, दोबारा sequence बनाएंगे या दोबारा स्टैंडर्ड चलाएंगे डेफिनेटली वो, क्योंकि वो वो sequence तो आपकी एक्सेप्टेड नहीं है जिसमें आपका एक सैंपल भी चल गया और आपका आरएसडी फेल हो गया। तो ये ये प्रैक्टिस लोग कर रहे थे, ये गलत प्रैक्टिस है, इसमें आपका ऑडिट ट्रायल में चीज़ आ जाती है और आप फिर इसके जवाबदेह हो जाते हैं कि आपने सिस्टम को दोबारा क्यों रोका। एज पर गाइडलाइन ये गलत प्रैक्टिस है कि आपको सिस्टम चल रहा है तो उसको क्यों रोक रहे हैं आप बिला वजह, कि आपने सैंपल के बाद क्यों रोका, इसकी इसका जवाब दे। स्टैंडर्ड के बाद रोकने की रोक सकते हैं, इसकी लॉजिक है, मैं आपको वही बताने जा रहा हूँ। देखिए बेस्ट प्रैक्टिस क्या है, जब भी आप sequence चलाएं तो पहले आप sequence पे आपको पता है कमांड ऑप्शन होते हैं, सेलेक्ट करके भी चला सकते हैं, सारे भी चला सकते हैं, एक सैंपल भी चला सकते हैं, पांच स्टैंडर्ड भी चला सकते हैं। इसका बेस्ट ऑप्शन ये है कि पहला आप ब्लैंक रन ले लें और उसके बाद पांच रेप्लिकेट जो स्टैंडर्ड के उनको रन करें, वहां तक sequence को सेलेक्ट करके चलाएं। यानी जस्ट पहले आप स्टैंडर्ड को सिलेक्ट करके चलाएं, सैंपल के स्टेज को आज नहीं चलाएं। अगर आपके 10 सैंपल sequence के अंदर लगे हुए या 20 लगे हुए या पचास लगे या पाँच लगे हुए या एक लगा हुआ है, ठीक है, बेस्ट प्रैक्टिस ये है कि आप पहले स्टैंडर्ड को सिलेक्ट करके चलाएं और सिस्टम आपका चल रहा है, सिस्टम को आपने नहीं रोकना। जब आपके sequence चल जाएगी स्टैंडर्ड की और सिस्टम चल रहा है, सिस्टम को तो रोकना अलाउ ही नहीं है, ये तो पॉसिबल नहीं कि आप सिस्टम को बंद कर दें चलते हुए सिस्टम में, तो वो तो वेरी वर्स प्रैक्टिस कहलाती है, क्योंकि हम डिस्कस कर रहे हैं आज बेस्ट प्रैक्टिस क्या है ऑपरेशन के दौरान। तो आप जस्ट स्टैंडर्ड को सिलेक्ट करके चला रहे हैं और उनकी पहले आरएसडी की रिपोर्ट, सिस्टम सूटेबिलिटी की रिपोर्ट निकाल लें। इससे आपको अंदाजा हो जाएगा अगर सिस्टम सूटेबिलिटी रिपोर्ट पास है तो आगे आप सैंपल्स को गो हेड दे दें। इस मीन वाइल जो आपका दो मिनट या पाँच मिनट सिस्टम रुकता है स्टैंडर्ड के बाद सैंपल से पहले कोई इशू नहीं है, ये बेस्ट प्रैक्टिस है। ये इंटरनेशनली आपको ये कहा जाता है कि आप पहले स्टैंडर्ड की आरएसडी कैलकुलेट करें, फिर सिस्टम को आगे गो हेड दे, फिर सैंपल पे जाए। इससे क्या होगा, अगर आपको इसी स्टेज पे आरएसडी फेल हो गई, नो प्रॉब्लम, दोबारा sequence को ऐड कर देंगे और आप जस्टिफाई कर सकते हैं कि हमारी आरएसडी फेल हो गई तो उसके पीछे फेलियर रीजंस क्या है वो आप दिखाएंगे, बताएंगे, रिपोर्ट करेंगे। यह बात है, डॉक्यूमेंटेशन आपके स्ट्रॉन्ग होने चाहिए। तो यह है बेस्ट प्रैक्टिस। हमेशा आपने पहले स्टैंडर्ड को सिलेक्ट करके चलाना अपनी sequence में से, पहले उसकी आरएसडी निकालनी, फिर आगे आपने सैंपल को गो हेड देना अगर आरएसडी पास हो जाती है, ठीक है। दोनों प्रैक्टिसेस बेस्ट ये है आप HPLC ऑपरेशन के दौरान। अच्छा, दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट ये, या ये चीज़ अगर आप मैनुअल HPLC पे कर रहे होते हैं तो वहाँ तो डेफिनेटली आप sequence तो बनाते हैं, लेकिन वो हर एक इंजेक्शन के बाद मोहताज होता है आपका, आपको आके हर इंजेक्शन पे उसको इंजेक्शन देना होता है क्योंकि ऑटोमेटिक वो लेता नहीं है। तो उसमें आपको पता है टाइम इंटरवल ज़्यादा नहीं होना चाहिए, उस पर भी हर इंजेक्शन के फ़ौरन बाद आपको दे देना चाहिए। उसमें तो आप इजीली पाँच इंजेक्शन लगा के सिस्टम तो ऑटोमेटिकली आगे जा ही नहीं रुका हुआ है, सिस्टम चल रहा है, फ्लो रेट सब कुछ चल रहा है, लेकिन वो सीक्वेंशियल कमांड आगे नहीं जा रही है, सैंपल स्टैंडर्ड की कमांड आगे नहीं जा रही क्योंकि वो मैनुअल HPLC है, ठीक है। तो उसमें तो क्राइटेरिया अलग है और उसमें आप पहले इजीली कैलकुलेट करके आपने सैंपल बाद में लगा, लेकिन ऑटो सैंपल खुद ब खुद चलता है, तो इसके लिए बेस्ट प्रैक्टिस है पहले आप sequence स्टैंडर्ड के sequence को सिलेक्ट करें, आर एस निकालें और फिर उसके बाद सैंपल को आगे गो हेड दिया अगर वो पास हो जाए, ठीक हो गया। अच्छा, एक और बात इंपॉर्टेंट ये थी कि सैंपल में जो स्टैंडर्ड में और सैंपल में टाइम इंटरवल होता है उसकी क्या इंपॉर्टेंस, तो याद रखिएगा टाइम इंटरवल की बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑडिट हमेशा आपसे पूछ सकता है कि ये अगर एक सैंपल आपका सैंपल वन दस मिनट के दस मिनट पे स्टार्ट हुआ और दस मिनट का रन था, दस मिनट के बीस मिनट पे उसको ऑफ होना और दस मिनट दस बजकर बीस मिनट के बाद उसको दूसरा इंजेक्शन रेप्लिकेट लेना है। लेकिन अगर आपने उसको रोक दिया और आप चाह रहे हैं कि दस मिनट दस बज के दस मिनट पे पहला इंजेक्शन चला और दस बज के बीस मिनट पे उसको ऑफ होना है और अगला इंजेक्शन उसी रेप्लिकेट का दूसरा इंजेक्शन का दूसरा रेप्लिकेट आप दस बज के बाईस मिनट पर उठा रहे हैं या चौबीस मिनट पर उठा रहे हैं रोक के, गलत प्रैक्टिस है, इससे आप फंस जाएंगे या आपको अलाउ नहीं है। टाइम इंटरवल की बहुत इंपॉर्टेंस है, कोई गैप नहीं आना चाहिए। सिस्टम ऑटोमेटिक जो पॉज देता है बीच में कुछ सेकंड्स का, वो तो एक्सेप्टेड है, वो सिस्टम की चीज़ है, ठीक है। जैसे ग्रेडियंट के अंदर भी सिस्टम पॉज आता है, वो तीस सेकंड का भी हो सकता है, पाँच सेकंड का भी, दस सेकंड मिक्सर का टाइम लेता है, उसको वो एक अलग थीम में मैं आपको किसी दिन समझाऊंगा। तो वो सिस्टम जो टाइम लेता है कुछ सेकंड्स का, वो अपनी जगह है, लेकिन आप सिस्टम को नहीं रोक सकते, आप रोक के टाइम को एक से दो मिनट तक गैप नहीं दे सकते स्टैंडर्ड्स के अलावा, सही है। सैंपल्स में आपका गैप नहीं होना चाहिए, टाइम की वेरी इंपॉर्टेंस है। हर इंजेक्शन का जितने सैंपल्स उनके उनका जो इंटरवल्स है, उनके रेप्लिकेट्स के दरमियान टाइम बिल्कुल सीक्वेंशियल चलना चाहिए, कोई गैप नहीं आना चाहिए, ठीक है। क्लियर हो गई यहाँ तक बात। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि HPLC analysis में जब भी आप सीक्वेंशियली चीज़ें देख रहे होते हैं, टाइम की इंपॉर्टेंस भी हो गई, आरएसडी भी हो गई और स्टैंडर्ड के दरमियान पैरामीटर्स भी आ गया। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि स्टैंडर्ड्स और सैंपल्स, सैंपल्स की जो और स्टैंडर्ड्स दोनों जो आप लगाते हैं उनमें उनमें रिपीटिशन किस लिहाज से होनी चाहिए। यानी अगर मैंने पांच रेप्लिकेट लगाए और मेरा चौथा फेल हो गया तो मैं उसके बाद छठा लगा के ले सकता हूँ या नहीं। तो और अगर मैं स्टैंडर्ड की रेप्लिकेट की बात कर रहा हूँ, यानी अगर पांच लगाए और मेरा तीसरा फेल हो गया और पहला दूसरा और चौथा और पांचवा मैं ले सकता हूँ या नहीं, तो ऐसा नहीं ले सकते। स्टैंडर्ड्स हमेशा आप sequence पे लेते हैं। अगर आपने पांच रेप्लिकेट लगाए और अगर आपका चौथा रेप्लिकेट फेल हो गया है तो आप तीन ले सकते हैं, चौथे के बाद पांचवा वाला नहीं ले सकते, ठीक है। उन तीन को आप ले सकते हैं अगर आपकी एसओपी में डिफाइन है कि आप तीन स्टैंडर्ड से भी आरएसडी कैलकुलेट करें, वरना अगर एसओपी जो आपकी डिफाइन है पांच रेप्लिकेट तो आपने पांच ही लगाने, दोबारा से लगाएंगे। या अगर आपके शुरू के दो फेल हो गए और तीसरे तो आप सीक्वेंशियल में आपने छः कमांड दे दिए या मैनुअल पे काम कर रहे हैं तो आप हमेशा तरतीब सीक्वेंशियल लेंगे, कभी भी आगे पीछे नहीं लेंगे। अगर आप एक से पाँच तक लेंगे या दो से छः तक लेंगे या तीन से सात लाख तक लेंगे, इस sequence में लेंगे। ऐसा नहीं है कि एक से दो लिया, तीसरा छोड़ दिया और पाँच पाँच छठा सातवां ले लिया और आपने पांच पूरे रेप्लिकेट कर लिए, ये गलत प्रैक्टिस। क्लियर? होपफुली फ्रेंड्स ये वो बेस्ट प्रैक्टिसेस है जो ऑपरेशन के HPLC के ऑपरेशन के दौरान आपको पता होना चाहिए। इसी तरह की और बेस्ट प्रैक्टिसेस है वो भी डिस्कस करेंगे। अभी वीडियो को यहाँ एंड करते हैं। जो लोग चैनल पर न्यू थे लाजमी सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी टेक्निकल वीडियोस आप तक, वो प्रैक्टिसेस जो इंडस्ट्री में एग्जिस्ट करती हैं आप तक पहुँचती रहे। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।